नमस्कार दर्शकों, दूरदर्शन मध्य प्रदेश के कार्यक्रम पर्यावरण संरक्षण में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूँ श्रीकांत सोनी। दर्शकों, पर्यावरण संरक्षण की दिशा में अब हमें कदम उठाना होंगे क्योंकि आने वाली स्थिति बहुत ही गंभीर हो रही है। क्योंकि हम देख रहे हैं कि जिस तरह से क्लाइमेट चेंज हो रहा है और पौधरोपण में जो कमी आ रही है उससे कहीं ना कहीं हमारी स्वास्थ्य को लेकर भी कई दिक्कतों का हमें सामना करना पड़ रहा है। आज बहुत ही खास विषय है, आज है ऊर्जा संरक्षण और पर्यावरण संरक्षण। किस तरह से हम ऊर्जा संरक्षण की दिशा में कदम उठाएं, साथ ही और हमारे पर्यावरण को कैसे बचाएं, इस पर हम बातचीत करेंगे। हमारे साथ दो बेहद ही खास मेहमान मौजूद हैं, मैं उनका आपसे परिचय करा दूं। हमारे साथ हैं दिलीप चक्रवर्ती जी, जो कि पर्यावरणविद है। बहुत बहुत स्वागत है आपका दिलीप जी। और साथ ही हमारे साथ हैं डॉक्टर दीप्ति संकत जी, जो कि प्रोफेसर हैं और पर्यावरणविद हैं, पर्यावरण संरक्षण की दिशा में कई कार्य वो कर रही हैं। हम उनसे भी बातचीत करेंगे और उनके अनुभव जानेंगे कि किस तरह से वो बच्चों में पर्यावरण संरक्षण की अलख जगा रही हैं। सबसे पहले शुरुआत हम दिलीप जी से करेंगे। दिलीप जी, ऊर्जा संरक्षण और पर्यावरण संरक्षण कितना महत्वपूर्ण विषय है आज के परिदृश्य में, अगर हम इसे समझे तो? दिलीप जी।
जी, नमस्कार। अ, दोनों ही विषय बहुत महत्वपूर्ण हैं। पर्यावरण संरक्षण एक बहुत ही वृहद विषय है और उस वृहद विषय के अंतर्गत बहुत सारे अन्य संरक्षण की हम बात करते हैं, चाहे वो ऊर्जा संरक्षण की बात हो, चाहे जल संरक्षण की बात है, कचरा प्रबंधन की हम बात करते हैं उसमें, चाहे जैव विविधता के संरक्षण की हम बात करते हैं।
बिल्कुल।
इन सारी चीज़ों को जब हम एक पूरे बड़े दायरे में हम लेते हैं तो हम पर्यावरण संरक्षण की हम बात करते हैं।
जी।
और जो आपने बताया कि ऊर्जा संरक्षण, ऊर्जा संरक्षण बहुत ही महत्वपूर्ण विषय है और ये हर क्षेत्र में हम देखते हैं कि ऊर्जा संरक्षण करने के तरीके हैं या जो ऊर्जा संरक्षण करने के जो उपाय हैं वो बहुत सरल हैं, हम कर सकते हैं।
जी। जी।
हमारे दैनिक जीवन में हम बहुत सारी गतिविधियों को इस तरह से कर सकते हैं ताकि हम ऊर्जा संरक्षण को बढ़ावा दे सकते हैं।
जी दीप्ति जी, ऊर्जा संरक्षण और पर्यावरण की दिशा में आज अगर हम कदम नहीं उठाए और हम अगर जागरूक नहीं हुए तो आप किस तरह से हमारे दर्शकों को इसकी गंभीरता समझाएंगी?
जैसा कि आज आज आप सब जान रहे हैं कि वर्तमान परिदृश्य में जलवायु परिवर्तन और उसके दुष्प्रभाव हम सबके सामने काफ़ी परिलक्षित हो रहे हैं। ऊर्जा संरक्षण ना करना या पर्यावरण संरक्षण के प्रति जागरूक ना होना हमें सीधे नुकसान पहुंचाता है, क्योंकि सबसे बड़ी बात है कि आपका तापमान बढ़ रहा है और तापमान बढ़ने से हमारे पास भोजन की समस्या बढ़ने वाली है। वैश्विक स्तर पर भोजन की समस्या इसी का एक परिलक्षित होती है, एक परिणाम है। और ऊर्जा संरक्षण भी बहुत इम्पॉर्टेंट है। जैसा कि आप जानते हैं कि दो प्रकार की एनर्जी होती है, रिन्यूएबल और नॉन रिन्यूएबल एनर्जी।
सोलर एनर्जी एक नॉन रिन्यू रिन्यूएबल एनर्जी है और साथ में इसे ग्रीन एनर्जी भी कहते हैं। तो हम सोलर एनर्जी का इस्तेमाल करके अपने पर्यावरण के संरक्षण के लिए बहुत अच्छे कार्य कर सकते हैं।
जी दिनेश जी, सौर ऊर्जा पर आप प्रकाश डालिए, इसको इसके बारे में भी समझाइए दर्शकों को।
देखिए, सौर ऊर्जा का सीधा बहुत सरल शब्दों में अगर हम बात करें तो सौर से प्राप्त होने वाली ऊर्जा को ही हम सौर ऊर्जा कहते हैं और ये सबसे सुरक्षित है और सबसे सरल उपलब्ध है।
जी।
हमें हमें इसका भरपूर उपयोग करना चाहिए और तमाम कई प्रकार के यंत्र भी हैं ताकि हम सौर ऊर्जा का उपयोग करके, चाहे वो चीज़ों को गर्मी देने के लिए है या बिजली उत्पन्न करने के लिए भी, दोनों तरीके से हम सौर ऊर्जा का उपयोग कर सकते हैं। इसके लिए कई तकनीकी तौर पर हम देखते हैं कि सोलर पैनल्स हैं या सोलर ग्रिड की बा, बात करते हैं हम, सोलर सिस्टम्स की बात करते हैं हम, तो कई विभिन्न प्रकार के उत्पाद हैं ताकि हम सौर ऊर्जा को संरक्षित करके बिजली के रूप में भी परिवर्तित हम करते हैं।
कौन कौन से वो उत्पाद हैं दिलीप जी?
आ, उसमें हम सोलर पैनल्स देखते हैं। सोलर पैनल के माध्यम से सूर्य की किरणों को संरक्षित करके फिर उसको इलेक्ट्रिसिटी में करते हैं। उसके बाद में जो हमारे रूफ टॉप जो हमने सोलर पैनल्स लगाए हुए हैं उसमें भी यही सेम प्रक्रिया यही होती है कि जो ऊर्जा को विकसित करके और जो अधिक ऊर्जा रहती है वो हम ग्रिड पर भी उसमें दे सकते हैं, ताकि आपकी जो आवश्यकता है उस ऊर्जा का तो आप वो सोलर पैनल्स पूर्ति करेंगे ही, साथ में जो अधिक ऊर्जा आपने उत्पन्न करी हुई है वो अन्य कामों के लिए या शासन के या विभिन्न योजनाओं के माध्यम से भी उसका उपयोग किया जा सकता है।
जी, आपसे जानना चाहूँगा मैम मैं कि पर्यावरण संरक्षण किस तरह से हम इस विषय को अब समझें?
पर्यावरण सर, पर्यावरण संरक्षण को हम इस तरह से समझ सकते हैं कि हमारे पास जो कुछ भी वातावरण में है, जीवित और अजीवित दोनों ही कारक, उन्हें बचाना हमारा पर्यावरण संरक्षण है।
जी।
अर्थात जल, वायु, पृथ्वी, मृदा और सारे जैविक कारक जैसे कि पेड़ पौधे, जीव जंतु, उन सभी का संरक्षण सम्मिलित रूप से पर्यावरण संरक्षण में शामिल है।
जी, और आप किस तरह से पर्यावरण संरक्षण की दिशा में कार्य कर रही है उसके बारे में भी हम समझना चाहेंगे।
महाविद्यालय स्तर पर हम पर्यावरण संरक्षण के लिए और पर्यावरण जागरूकता के लिए कई सारे कार्यक्रम आयोजित कर रहे हैं और इन कार्यक्रमों के माध्यम से हम छात्राओं को जागरूक कर रहे हैं। जब छात्राएं शिक्षित होंगी तो निश्चित ही वह समाज को शिक्षित करेंगी और आने वाला समाज इसके विषय में गंभीर परिणामों से परिचित होगा और पर्यावरण के संरक्षण के लिए कार्य करेगा।
जी, दिलीप जी, पर्यावरण संरक्षण के बारे में अगर हम समझें तो आप पर्यावरण शिक्षा अधिकारी भी हैं, किस तरह से लोगों को एजुकेट कर रहे हैं और आप जिस विभाग में हैं क्या नवाचार किया जा रहा है, कैसे लोग जागरूक हुए? हम पौधरोपण का तो सुनते आ ही रहे हैं कि पौधरोपण करें, लेकिन अब जो स्थिति है उससे निपटने के लिए आपकी टीम किस तरह से तैयार है?
जी, पर्यावरण शिक्षण जो है या जो पर्यावरण की जो समझ है वो हर किसी को एक बेसिक समझ तो रहती है, पर उसको थोड़ा सा हम अपने क्रियान्वयन में किस तरीके से लें, हाँ बेसिक भी फॉलो नहीं हो रहा है।
जी। लेकिन वो बेसिक भी फॉलो नहीं हो रहा है आज तो।
तो हम पर्यावरण शिक्षण कार्यक्रम एक पर्यावरण मंत्रालय का बहुत बृहद कार्यक्रम है जो पूरे राष्ट्रव्यापी उस कार्यक्रम को चलाया जा रहा है।
जी।
ख़ासतौर से मध्य प्रदेश में जो इम्प्लीमेंटेशन एजेंसी एप्को है, पर्यावरण नियोजन समन्वयक संगठन, इसके माध्यम से हम प्रदेश स्तर पर स्कूली विद्यालयों, स्कूल में, विद्यालयों में और जनमानस के लिए एक कार्यक्रम इस तरह से डिज़ाइन किया हुआ कि ना सिर्फ उसमें जैसा कि आपने बताया कि पौधरोपण तक सीमित है, उसमें हमने सारे विषयों को लिया हुआ है।
जी।
जल संरक्षण की हम बात करते हैं, उसमें ऊर्जा संरक्षण की हम बात करते हैं, उसमें हमने जैव विविधता को शामिल किया हुआ है कि विद्यार्थी अपने परिसर में जैव विविधता का संचय करें, जैव विविधता की पंजी करें, उनको उनके बारे में जानें और समझें, पक्षियों को आकर्षित करेंगे, क्योंकि अगर परिसर में जैव विविधता अच्छी है, वनस्पतियाँ अच्छी हैं, तो निश्चित ही पक्षी हमारे विद्यालय में आएंगे या परिसर में आएंगे। इसके अलावा कचरा प्रबंधन एक बहुत महत्वपूर्ण है और उसमें भी हम सिंगल यूज़ प्लास्टिक की हम बात करते हैं कि एकल उपयोग प्लास्टिक जो आज की बहुत ही बड़ी चुनौती हो गई है, तो उसको हम जो भी हमारे कार्यक्रम है, हम पहला प्रयास हमारा यही रहता है कि आप इसमें क्या विकल्प कर सकते हैं।
जी।
आप सबसे पहले आपको रिड्यूस के बारे में सोचना है, रीयूज़ के बारे में सोचना और रिसाइकिल के बारे में।
हम्म।
तो जो ये आर थ्री का जो कॉन्सेप्ट है, वो आर थ्री के कॉन्सेप्ट को सिर्फ हम मौखिक ना बताते हुए विद्यालयों में उसका एक पूरा डिमॉन्स्ट्रेशन हम दे के उनको समझाते हैं कि कोई चीज़ है तो उसको आप ज़्यादा से ज़्यादा पहली चीज़ तो आप रिड्यूस करें, उसका उपयोग ही कम करें आप।
जी।
और अगर आपके पास में पहले से कोई प्लास्टिक है, सिंगल यूज़ प्लास्टिक है, तो आप उसको रीयूज़ करें, लगातार उपयोग करते रहें जब तक कि वो पूरी तरीके से ख़राब ना हो जाए। और अंतिम चरण है उसका, आप उसको रिसाइकलिंग के लिए दें। तो ये जो आर थ्री का कॉन्सेप्ट है, ये हमारे पूरे सिर्फ पर्यावरण शिक्षण कार्यक्रम के अंतर्गत इसको फॉलो किया जाता है। और जीरो वेस्ट की तरफ हम धीमे-धीमे प्रयास कर रहे हैं कि विद्यालयों में खासतौर से स्टेशनरी में बहुत बड़ी संख्या में हम सिंगल यूज़ प्लास्टिक का उपयोग करते हैं, तो वहाँ पर भी इसकी कहीं ना कहीं कमी लाए।
जी, बिल्कुल। अ, मैम आपसे समझना चाहूँगा कि अ, महाविद्यालयों में छात्रों को और किस तरह से आप पर्यावरण संरक्षण की दिशा में प्रयास कर रहे हैं, उन्हें क्या-क्या सिखाया जा रहा है और जब आपने सिखाया तो उसके रिज़ल्ट क्या सामने आए वो भी आप हमें बताइए।
जी, महाविद्यालय स्तर पर हम दो तरह से कार्य कर रहे हैं। एक कि महाविद्यालय की समस्त छात्राओं को हमने इको क्लब बनाकर उसमें भागीदारी करवा रखी है, जिसमें छात्राएं नेचर फोटोग्राफी वर्कशॉप को पहले वर्कशॉप में सीखती हैं कि नेचर फोटोग्राफी क्या होती है और फिर उसके बाद हम उनसे फ़ोटोग्राफ्स मांगते हैं और फिर उसकी कंपटीशन करते हैं। नेचर फोटोग्राफी कंपटीशन है, नेचर डॉक्यूमेंट्री बनाने की कंपटीशन है, पॉडकास्ट मेकिंग है, नेचर के ऊपर जर्नलिज्म कैसे किया जा सकता है।
कैसे स्टूडेंट्स रिपोर्टिंग कर सकते हैं पर्यावरण के ऊपर या प्रदूषण के ऊपर, ये भी हम महाविद्यालय स्तर पर सिखाते हैं छात्राओं को। इसके अतिरिक्त हमने महाविद्यालय में रीयूज़, रिड्यूस, रिसाइकल के ऊपर बेस्ड वर्कशॉप्स करवाई हैं। छात्राओं से ही हम उनके घर में किस प्रकार से हर्बल प्रोडक्ट्स का वो इस्तेमाल करें, हर्बल कॉस्मेटिक्स का इस्तेमाल करें, हर्बल होली कलर्स होते हैं, हर्बल फूड कलर्स होते हैं और दैनिक जीवन की कई सारी ऐसी वस्तुएं हैं जिनमें हम बायोडिग्रेडेबल प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। इस बारे में छात्राओं को हम अवेयर भी करते हैं और उसकी कंपटीशन भी कराते हैं। शहरों में गौरैया बहुत कम हो रही है। गौरैया के संरक्षण के लिए हमने सबसे पहले छात्राओं को स्पैरो बर्ड हाउस बनाना सिखाया है।
जी।
अब छात्र बहुत सारे बर्ड हाउस बनाकर बेच भी रहे हैं और घरों में और समाज में बांट भी रहे हैं।
जी।
इसी तरह की हमने और भी कई कॉम्पिटिशन्स कराई हैं, जैसे कि मेडिसिनल प्लांट्स को का उपयोग मेडिसिनल प्लांट्स क्या-क्या करते हैं और उनको किस तरह से लगाया जा सकता है, उनकी कैसे नर्सरी डेवलप करी, करी जा सकती है, इसके बारे में हमने कार्यक्रम कराए हैं। छात्राओं से हम नुक्कड़ नाटक करते हैं, करवा रहे हैं सस्टेनेबल लाइफस्टाइल के ऊपर। एक और नया कॉन्सेप्ट है कि ना सिर्फ प्लास्टिक हमारे प्रदूषण के लिए बहुत बड़ा खतरा है, दूसरा एक इंपॉर्टेंट है वो है हमारे कपड़े। तो कपड़ों का बहुत बड़ा वेस्टेज घरों में भी होता है और फेंका भी जाता है। तो हम ये क्यों ना कपड़ों को रीयूज़ कर लें या उन्हें रिसाइकल कर लें। तो हम छात्राओं में इस बारे में भी जागरूकता फैला रहे हैं। कम से कम खरीदारी करें छात्र छात्राएं और अपने घर की ही चीज़ों को रीयूज़ रिसाइकल करें, वर्मी कंपोस्टिंग करें, किचन से जो निकला हुआ कचरा होता है उससे खाद बनाएं और इस प्रकार से हम हर्बल गार्डन की तरफ चलें, ऑर्गेनिक फार्मिंग को बढ़ावा दिया जाए। हाइड्रोपोनिक्स एक नई तकनीक है कृषि की, जिसमें कम पानी में हम कैसे खेती कर सकते हैं और उसी पानी को रिसाइकिल कर सकते हैं, इस बारे में भी हम छात्राओं को जागरूक कर रहे हैं।
जी। दिलीप जी, महाविद्यालय स्तर पर कार्य किए जा रहे हैं, प्रयास किए जा रहे हैं, जिस तरह से पर्यावरण संरक्षण और ऊर्जा संरक्षण की दिशा में कदम वो उठा सके। अब मैं आपसे समझना चाहता हूं कि जैसा कि गोरैया का एग्जाम्पल दिया, तो आप किस तरह से एजुकेट करते हैं पारिस्थितिक तंत्र को, क्योंकि अगर वो मजबूत होगा तो हमारा पर्यावरण बहुत ही अच्छे से संरक्षित रहेगा।
बिल्कुल।
उस दिशा में किस तरह से आप प्रचार प्रसार कर रहे हैं?
आ, पूरा फोकस हमारा दो तरह के एक्टिविटीज़ पे, एक तो एक्शन ओरिएंटेड एक्टिविटीज़ और एक अवेयरनेस वाला। तो अवेयरनेस में तो जिस तरह से मैडम ने भी बताया कि बहुत सारे क्रियाकलाप करते हैं, जैसे रैली है, नुक्कड़ नाटक है, या वाद विवाद प्रतियोगिता है, कविता का मंचन है, इस तरह से बहुत सारी चीज़ें हैं जिसमें हम अवेयरनेस की बात करते हैं कि लोगों में जागरूकता है।
हम्म। जी।
इसके साथ में जो हमारी जीवन शैली है या जो सस्टेनेबल लाइफ स्टाइल की जो हम बात कर रहे हैं कि हमारी सतत जीवन शैली होना चाहिए।
हम्म।
जीवन शैली इस तरह से हो कि जो भी वर्तमान में हमारे पास में उसका तो हम उपयोग करें ही, साथ में आगे आने वाली पीढ़ी के लिए भी हम कुछ बचा के रखें और वो हमारे हर दृष्टिकोण में शामिल होना चाहिए।
जी। हम्म।
जहाँ तक पारिस्थितिक तंत्र की हम बात कर रहे हैं तो हमारा जो इंटरेक्शन है, अभी-अभी हमने मातृत्व दिवस मनाया और जब हम मदर्स डे की बात करते हैं तो सबसे बड़ी मदर तो हमारी मदर अर्थ है।
हम्म। जी।
तो मदर अर्थ के प्रति हमारी क्या ज़िम्मेदारी होनी चाहिए, हमारे दैनिक जीवन में किस तरीके से हमारा उसके साथ में इंटरेक्शन है या किस तरह से लगाव है या किस प्रकार से हमारा उसके प्रति डिवोशन है, वो बहुत महत्वपूर्ण है। और सुबह से लेकर शाम तक ऐसे विभिन्न गतिविधियों में हम देखेंगे तो कहीं ना कहीं मदर अर्थ को हम हार्म कर रहे हैं।
हम्म।
चाहे हम उसको स्पिटिंग करके करते हैं या हम उसमें अनावश्यक जगहों में हम कचरा फेंक के हम कर रहे हैं, और जो आसपास भी हमारी वनस्पतियाँ उपलब्ध भी हैं तो अभी हम उनकी भी केयर नहीं कर पा रहे हैं। तो इससे हो ये रहा है कि जो भी जैव विविधता है, चाहे वो पक्षी की बात हम करते हैं या गिलहरी की हम बात करते हैं या कीट पतंगों की हम बात करते हैं, तितलियों की संख्या बहुत कम होती जा रही, भौरे नहीं दिख रहे हैं, तो इनको कहीं ना कहीं हमें संरक्षित करना पड़ेगा।
जी।
ऐसे देखने में हमें लगता है कि क्या फ़र्क पड़ता है, अब भौरे नहीं आ रहे हैं या चिड़िया नहीं आ रही हैं, पर उससे पूरे पारिस्थितिक तंत्र में कहीं ना कहीं बहुत बड़ा हास्य हो रहा है और बहुत तेज़ी से इनकी संख्या गिरती जा रही है, इनमें गिरावट देखी जा रही है।
जी। तो बिल्कुल ठीक बात है। अब मैं आपसे ये भी जानना चाहूँगा दिलीप जी कि ऊर्जा संरक्षण के लिए दैनिक जीवन में क्या नागरिक उपाय कर सकते हैं?
बहुत सारे, जैसे मैंने शुरू में भी बताया था कि बहुत सारे ऐसे हाउस होल्ड उपकरण भी हैं, जैसे कि आपके बैटरी को चार्ज करने के लिए भी सोलर वाले हैं, सोलर लैंप्स हैं, सोलर लालटेन हैं, सोलर कुकर्स हैं, सोलर मोबाइल चार्जर्स भी आ गए हैं।
अब तो सोलर मोबाइल चार्जर भी आ चुके हैं।
पर अभी भी हम देख रहे हैं कि एक तो इनका प्रचार प्रसार और होना चाहिए और लोगों को विभिन्न आयामों में इनको प्रमोट करने की भी ज़रूरत है, क्योंकि हम जागरूक तो हो गए हैं कि ये बहुत अच्छे उत्पाद हैं, इनका उपयोग हम कर सकते हैं।
जी। हम्म।
और हमारे जितने भी कार्यक्रम हैं, सभी कार्यक्रम में जब भी हम पुरस्कार देने की हम जब बात करते हैं तो हम हमेशा ये कोशिश करते हैं कि पुरस्कार इको फ्रेंडली होना चाहिए और उसका कहीं ना कहीं मैसेज भी जाना चाहिए, क्योंकि मंच से जब हम कोई पुरस्कार दे रहे हैं तो पुरस्कार ऐसा हो ताकि उसका एक मैसेज जाए, चाहे वो जूट के बैग हो सकते हैं या हैंडमेड पेपर हो सकते हैं या रिसाइकिल्ड पेपर से बनाए हुए कुछ उत्पाद हो सकते हैं। इसी प्रकार से अभी हमने जो भी हम कार्यक्रम कर रहे हैं तो उसमें सोलर लालटेन देते हैं बच्चों को, हम सोलर लैंप देते हैं जो उनकी यूटिलिटी की चीज़ है, और उसके साथ में एक पूरा पैनल भी देते हैं और उनको पैनल ड्यूअल मोड में रहता है, आप दोनों चीज़ें कर सकते हैं, उसको इलेक्ट्रिसिटी से भी कर सकते हैं बारिश के दिनों में जैसे उस समय आपका चार्ज नहीं हो रहा, पर कोशिश यही करें कि जिस पर्पस को आपको दिया गया है उसका उपयोग करें। आप अगर मोबाइल चार्जर दिया गया है तो आप सोलर पैनल को, सौर ऊर्जा फ्री है, मुफ्त है, तो पैनल में संरक्षित करें और अपने उपकरणों को उसका उपयोग करके करें, ताकि हम कहीं ना कहीं हमारे जो छोटे-छोटे प्रयास हैं वो भी सौर ऊर्जा या ऊर्जा संरक्षण में बहुत महत्वपूर्ण भागीदारी कर सकते हैं।
बिल्कुल दीप्ति संकत जी, जिस तरह से आ, सोलर पैनल कई घरों में लगा हुआ है और जो लोग जागरूक हैं उन्होंने तो लगवा लिया, उनको फ़ायदा ये हो रहा है कि उनकी बिजली की बचत हो रही है और मुफ्त जो कि सूर्य देव से जो प्राप्त हो रही है उनके घर भी रोशन हो रहे हैं।
जी। हम्म। जी।
तो आप किस तरह से दूसरे लोगों को जागरूक करेंगे कि ये कितना इम्पोर्टेंट है और आगे चल के इसके बेनिफिट्स क्या होंगे उनको?
जी।
अ, सौर पैनल लगाना अ, शुरू में थोड़ा-सा महँगा हो सकता है, हालाँकि भारत सरकार इसके लिए काफ़ी सब्सिडी देती है।
जी।
तो अम, ह लोगों को ये जागरूक होना चाहिए कि वे अपने कम्युनिटी लेवल पर भी सौर सोलर पैनल लगवा सकते हैं।
जी।
यदि लोग मल्टीप्लेक्स मल्टी अ, बिल्डिंग में रहते हैं तो वो भी उसकी छतों पर लगवा सकते हैं और उसका उपयोग सभी के लिए फ़ायदेमंद होता है।
जी।
जितनी सोलर ऊर्जा अ, आपके लिए यूज़फुल है आप उतनी यूज़ कर सकते हैं और जितनी एक्स्ट्रा होती है वो सारी ग्रिड में जमा होती है, वो वापस बिजली कंपनी को लौटा दी जाती है और आपके अकाउंट में उसका जो भी अमाउंट होता है वो बचा हुआ आ जाता है।
हम्म।
इस तरह से एक बहुत अच्छा कार्य किया जा सकता है। लोगों को अपनी छतों पर सोलर पैनल लगाने चाहिए और यदि आपके पास छत नहीं है तो आप अपने अ, खिड़कियों के ऊपर के जो टांड होते हैं उस एरिया में भी लगा सकते हैं।
हम्म। हम्म।
मतलब जितनी जगह उपयोग की जा सकती है, जैसे कि जी, जी।
बिल्कुल, आपने बहुत अहम बात बोली है कि अगर छत नहीं है तो भी मतलब कार्य हो सकता है, मतलब वो कदम उठा सकते हैं।
हो सकता है। यस।
अ, दिलीप जी, आप इस बारे में क्या कहेंगे?
देखिए, शुरुआत तो करनी पड़ेगी। एक बहुत अच्छी कहावत है कि मैंने देखा मैं भूल गया, आ, मैंने सुना मैं भूल गया, मैंने देखा आ, मुझे याद रहा, और मैंने किया मैं सीख गया।
जी।
तो जब भी जो लोग भी, जैसा मैडम ने बताया कि सोलर पैनल्स अभी चाहे ड्यूप्लेक्स हैं या हम मल्टी में रह रहे हैं तो वहाँ पे भी लाएं, पर इसकी शुरुआत करनी पड़ेगी। और जो लोग ने भी कॉलोनी में अगर एक दो लोगों ने किया भी है तो कहीं ना कहीं बहुत एक पॉजिटिव वाइब्स जाती है, पॉजिटिव मैसेज जाता है और उससे लोग इनकरेज होते हैं कि इन्होंने किया है तो हमें भी करना चाहिए।
हम्म।
और लोग, मैंने हमारी कॉलोनी में हमने देखा कि लोग जिन्होंने लगाए हुए हैं उनसे थोड़ी सी चर्चा करने जाते हैं, क्योंकि वो हमें दिखता है।
जी।
जब दिखता है और किसी ने किया होता है तो हमें अंदर एक इनकरेजमेंट ये मिलता है कि चलो अब हमें भी ये करना चाहिए,
जी।
पूछ लेते हैं कैसे लगवाया, क्या हुआ, बिल्कुल।
एक स्वयं प्रेरणा मिलती है, तो उसके बारे में चर्चा करते हैं। तो इस तरह के जब लोग स्टार्ट करेंगे, क्योंकि अभी हम इंडिविजुअल घरों में कम देख रहे थे, पर अभी थोड़ी एक संख्या में दिखने लगे हैं,
जी।
जी।
तो ये एक अच्छा संदेश है कि लोग छोटे प्रोडक्ट्स के साथ साथ में हमारे घरों पर भी सोलर पैनल्स को इंस्टॉल कर रहे हैं।
वाटर हीटर लग रहे हैं।
वाटर हीटर लगा रहे हैं, उसका बहुत अच्छा उपयोग है, और भी कई उपकरणों को हम उससे उपयोग कर सकते हैं।
जी।
तो ये करना चाहिए और हमारा भी उद्देश्य यही है कि विद्यालयों में, महाविद्यालयों में या अन्य कार्यक्रमों में सौर ऊर्जा का प्रमोशन करें हम, ताकि ऊर्जा का सबसे सरल और सुरक्षित है, इससे वातावरण भी दूषित नहीं होता है या किसी प्रकार की जलवायु परिवर्तन में ये हेल्प वो नहीं है, मोटिवेट नहीं कर रहा है, उसको रिड्यूस करने के लिए हमें प्रेरणा दे रहा है।
जी। बिल्कुल। अ, एक सवाल और है दीप्ति जी इसी को लेके कि आप अ, सौर पैनल इस पे तो आप जा ही रहे हैं, लेकिन आपको ऊर्जा बचत के लिए अ, उन अपनी बुरी आदतों पर भी लगाम लगाना होगी, क्योंकि आप देखते हैं कि दिन में भी लाइट जलाते हैं, जबकि दिन में सूर्य की ऊर्जा से काम चल सकता है।
बिल्कुल। हुँ।
अ, आप स्विच ऑन करके छोड़ देते हैं, रात भर फिर वो लाइट जलती है।
हुँ। हुँ।
तो वो अ, क्योंकि अगर अभी से आप महाविद्यालयों में छात्राओं को ये सब चीज़ें सिखाएंगे तो वो उनके जीवन काल में वो चीज़ याद रखेंगे।
हुँ, हुँ।
तो आप किस तरह से उन्हें अवेयर करते हैं इसको लेके?
हमें अ, सौर ऊर्जा का सबसे अधिक उपयोग करना चाहिए और लाइट्स का उपयोग कम से कम करना चाहिए, जितनी ज़रूरत है उतना।
जितनी ज़रूरत है उतना ही जलाएँ।
और इसके लिए अ, खिड़की दरवाज़े खुले रखिए, जो नेचुरल लाइट है उसको मैक्सिमम आने दीजिए।
हम्म। हम्म।
और फिर उसके अलावा ना सिर्फ स्विच ऑन ऑफ करने की, आजकल तो सेंसर भी आ गए हैं, जैसे हमें पता है कि लाइट सेंसर्स हैं, मोशन सेंसर्स हैं, तो हम इनको भी लगाकर, हालांकि ये थोड़े से महंगे होते हैं, परंतु यदि हम बड़ी संख्या में इनका उपयोग कर रहे हैं, बड़ी बिल्डिंग्स में हैं या शासकीय कार्यालयों में हैं, तो वहाँ पर भी हम इनका उपयोग कर सकते हैं। इसके अलावा जब आपके घर में रेफ्रिजरेटर है उसे कम खोलें, उसकी जो रबर सील होती है उसको चेक कराते रहें, कोई भी गर्म खाना सीधे रेफ्रिजरेटर में ना रखें, उसके कंप्रेसर को खुला स्थान दें।
हम्म। जी।
इसके अलावा आप गीज़र का कम उपयोग करें, वाटर सोलर वाटर हीटर का उपयोग करें। इस तरह की बहुत सारी छोटी-छोटी चीज़ें होती हैं घर में जिनका हम उपयोग करके और ऊर्जा का संरक्षण कर सकते हैं।
बिल्कुल, और कई बार तो ये भी सामने आता है दीप्ति जी कि किचन में जब खाना बन रहा होता है तब एग्जॉस्ट फैन चलता है, लेकिन जब उस काम होने के बाद भी वो चलता रहता है, तो ये इस पर भी सोचना होगा, विचार करना होगा हमें।
और जी। जी। चलता रहता है। सोचना होगा, बिल्कुल। एलईडी लाइट्स का इस्तेमाल करना चाहिए जिससे रोशनी ज़्यादा होती है और बिजली की खपत कम होती है।
जी।
यदि आप एसी का उपयोग कर रहे हैं तो दरवाजे खिड़कियां बंद रखें, साथ में एसी को आप ट्वेंटी ट्वेंटी टू से ट्वेंटी सिक्स तक रखें, जिससे कि काफ़ी कंफर्टेबल तापमान रहेगा और ऊर्जा की बचत भी होगी। आजकल फाइव स्टार, फोर स्टार ऊर्जा की बचत वाले इक्विपमेंट्स आ रहे हैं, आप उनका उपयोग करें और बहुत पुराने इक्विपमेंट्स का उपयोग ना करें ताकि बिजली की खपत को हम बचा सकें, क्योंकि अब काफ़ी नई टेक्निक वाले इक्विपमेंट्स आ गए हैं।
हम्म। जी। जी दिलीप जी, बहुत ज़्यादा विलासिता की आदत भी पर्यावरण को नुकसान पहुंचा रही है, आप ये मानेंगे?
बिल्कुल, बिल्कुल, क्योंकि पर्यावरण के संरक्षण में इकोनॉमी या फाइनेंशियल बहुत महत्वपूर्ण स्थान रखता है, क्योंकि जो ज़्यादा संपन्न है तो निश्चित तौर पर हम कारों को फिर हॉर्स पाइप से धो रहे हैं या एसी चल रहे हैं तो क्या फ़र्क क्या पड़ता है। सबसे पहले हमारे उसमें आता है कि उससे बहुत ज़्यादा कोई फ़र्क नहीं पड़ जाएगा, थोड़े बहुत पैसे और दे देंगे। तो उसमें बात सिर्फ पैसे की तक सीमित नहीं है, बात पर्यावरण संरक्षण की जब हम बात कर रहे हैं तो वो पर्यावरण सभी के लिए है, सभी हवा ले रहे हैं, सभी पानी ले रहे हैं, सभी एक स्वस्थ वातावरण चाहते हैं।
जी। जी।
तो इसमें एक जो बहुत पुरानी कहावत थी कि early to bed early to rise makes a man healthy wealthy and wise, तो ये आज भी पर्यावरण के दृष्टिकोण से भी बहुत सारगर्भित मैं इसे देखता हूँ कि अगर हम सुबह जल्दी उठते हैं तो ना सिर्फ हम अपने स्वास्थ्य या आर्थिक या बौद्धिक विकास करते हैं, हम पर्यावरण संरक्षण में भी एक महत्वपूर्ण भूमिका अदा करते हैं व्यक्तिगत के तौर पर।
जी।
जल्दी अगर हम उठ जाते हैं तो सुबह जो हमारे लाइट फैन आठ नौ बजे तक चल रहे हैं या जो भी हमारे इक्विपमेंट्स चल रहे हैं उनको हम छः बजे या साढ़े पाँच बजे तक भी बंद कर देते हैं, दरवाजे और खिड़कियों को हम खोल देते हैं, तो एक नेचुरल एयर आएगी और एक सुबह की जो ठंडक है उसको हम फील कर पाएंगे, महसूस कर पाएंगे।
बिल्कुल दीप्ति जी, पर्यावरण संरक्षण की दिशा में जब हम बात कर रहे हैं तो मैं ये पेपर दिखाना चाहूँगा कि ये क्योंकि छात्र इस तरह का उपयोग करते हैं कि वो एक तरफ लिखते हैं, एक तरफ फेंक देते हैं, तो ये पेपर भी कितना कीमती होता है, ये इस पर भी आप बताइए।
जी। अ, हम छात्रों को इस बात के लिए जागरूक करते हैं कि कागज़ बनाने में आप सभी जानते हैं कि पेड़-पौधों का इस्तेमाल होता है, तो कागज़ का पूरा उपयोग किया जाए और ऑफ़िसेज़ में भी जैसे कि पेपर फ्री ऑफ़िसेज़ हैं, इन सब चीज़ों को किया जाए।
बिल्कुल।
छात्र पुरानी नोटबुक में जो बचे हुए कागज़ होते हैं, उनको भी इस्तेमाल करें।
हम्म।
साथ ही अ, कोशिश करें कि वो वेस्टेज ना करें और यदि वेस्टेज होता है पेपर का, तो एक रिसाइकिल पेपर होता है, उसका इस्तेमाल करें। साथ में पेपर मैशी से बहुत सारी चीज़ें बनाई जा सकती हैं, तो हम उस पेपर को गलाकर उन अ, वस्तुओं को बनाकर उसका उपयोग करें।
जी।
तो इस तरह से हम रिसाइकिल पर भी जा सकते हैं और रिड्यूस पर भी जा सकते हैं।
जी, रिसाइकल के बारे में दिलीप जी आपसे समझना चाहेंगे, आप किस तरह से इसका आ, समझा रहे हैं और प्रसार प्रसार कर रहे हैं इसका?
जी जैसे अभी आपने पेपर का बहुत अच्छा एग्जाम्पल लिया, क्योंकि बहुत ही ख़ासतौर से कार्यालयों में बहुत बड़ी संख्या में हम पेपरों का उपयोग करते हैं या कागज़ का उपयोग किया जाता है। तो पहला तो ये है कि जहाँ आवश्यकता ना हो आप प्रिंट ना लें, क्योंकि अभी हम सारी चीज़ों को पीडीएफ फाइल में या मोबाइल पे हम देख लेते हैं, तो अगर हम कहीं ना कहीं, हालांकि वो भी अत्यधिक उपयोग उसका भी हानिकारक है पर्यावरण के लिए, पर फिर भी पेपर क्योंकि कागज़ पेड़ों से निर्मित हो रहा है और प्रतिवर्ष बहुत सारे पेड़ इसके लिए काटे जाते हैं, तो पेपर का पूरा उपयोग करें।
जी। बिल्कुल।
और कई बार तो यहाँ तक भी कुछ लोग करते हैं कि एक बार उन्होंने पेंसिल से लिखा और उसके ऊपर पेन से भी लिख लेते हैं, तो ये भी एक बहुत छोटा सा प्रयास है।
जी।
और उपयोग करने के बाद में इस पेपर को ख़ासतौर से अगर मैं अपने कार्यालय की बात करूँ तो हमारे यहाँ वेस्ट पेपर रिसाइकलिंग यूनिट एक डिमॉन्स्ट्रेशन यूनिट के तौर पर सेटअप किया गया है।
जी।
उसमें हमारे आसपास के जितने भी विभाग हैं वहाँ से पेपर, यूज्ड पेपर को हम कलेक्ट करते हैं और कलेक्ट करने के बाद में उस पूरे जो रिसाइकलिंग यूनिट है हमारी, वहाँ पर वो पेपर जाता है और एक विभिन्न चरणबद्ध तरीके से उस पेपर को रिसाइकिल करके उसके प्रोडक्ट्स बनाए जाते हैं।
जी। हम्म।
तो उसमें प्रोडक्ट्स के रूप में हम पेन स्टैंड बनाते हैं, हम उसके डस्टबिन भी हमने बनाए हुए हैं, नोट पैड हम बनाते हैं, हमारे जो कार्यालय में लगने वाली फाइल है या फाइल पैड है या फाइल कवर है, इस तरीके के जो हमारे इन हाउस रिक्वायरमेंट है वो पूरा का पूरा हमने वेस्ट पेपर रिसाइकलिंग यूनिट से ही है।
जी।
तो एक और तो हम कहीं ना कहीं पेपर को रिसाइकलिंग कर रहे हैं, जैसा कि आपका प्रश्न भी था, और दूसरी ओर एक मैसेज भी देते हैं। हमारी जो भी कार्यशालाएं होती हैं उसमें हम ये नोटपैड का ही उपयोग करते हैं और शुरुआत में उनको बताते भी हैं कि ये वेस्ट पेपर रिसाइकलिंग यूनिट का प्रोडक्ट है और इस तरीके से आप अपने विद्यालय या महाविद्यालय में भी एक यूनिट ना भी लगा पाएँ आप, तो कम से कम पेपर को कलेक्ट करके उसकी लुगदी बनाकर कुछ यूनिट तक भी पहुंचा सकते हैं हमारे, या अपने स्तर पे भी कुछ कुछ निर्माण कर सकते हैं।
उस यूनिट तक पहुंचा दें। बिल्कुल पहुंचा ही सकते।
और आजकल के बच्चे बहुत ही क्रिएटिव हैं, वो अगर उनको थोड़ा सा भी प्रशिक्षण इस बात के लिए दिया जाए कि पेपर को हम कैसे रिसाइकिल कर सकते हैं, तो वो निश्चित ही कुछ कुछ उत्पाद फ्लावर पॉट वगैरह हैं या डस्टबिन्स वगैरह हैं या पेन स्टैंड्स वगैरह ये बना सकते हैं।
हम्म। ठीक है। बिल्कुल, तो ये छोटे-छोटे उपाय हैं जो हमें दैनिक जीवन में करना है और इस तरह से हम अगर जागरूक हुए और हमने इसमें कदम बढ़ाया तो निश्चित रूप से ऊर्जा संरक्षण और पर्यावरण संरक्षण की दिशा में हम बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया दीप्ति जी और दिलीप
जी, thank you,
धन्यवाद।
जी, आपने दूरदर्शन मध्य प्रदेश के लिए वक्त निकाला।
thank you.
तो पर्यावरण संरक्षण के इस विशेष कार्यक्रम में इतना ही। आप जुड़े रहिए doordarshan madhya pradesh के साथ। नमस्कार।